नमस्कार मैं हूँ दिपाली राना आप देख रहे हैं गोल्ड स्पोर्ट सबसे पहरे बात करेंगे सोने चांदी के सरकार ने सोने चांदी के स्क्रूउ हूँ को असिकों पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी है और बढ़ी हुई दरेकल यानि 22 जैनवरी से ही लागू हो गई हैं अचानक इस बढ़ोतरी के पीछे कारण क्या है क्या है पूरी खबर पहले इसे समझते हैं चलते हैं मेरे सेयोगी असी मंचंदा के पास अब उसके अब इसको बढ़ाने का पैसला किया है सरकार ने इसको बढ़ा कर घाई परसेंट तक बढ़ा दिया अब इसके उपर 15 परसेंट की बात करूं तो दो इसमें कंपोनेंट डालेगा है पहला 10 परसेंट का बेसिक कस्टिम ड्यूटी जो लगता है और दूसरा अल इनवर्टी ड्राबैक सरकार ने एड किया है 5 परसेंट का तो कुल में लागर करके अब इनके उपर 15 परसेंट की ड्यूटी लगेगी और यह आज से ही लागू हो गई है यानि कि अभी कोई भी स्क्रूज हुक या या सेलवर फाइंडिंग्स को इंपोर्ट करेगा तो उसको यह ड्यूटी चुकानी पड़ेगी सरकार के मताबिक काफी इंपोर्ट जो है पिछले दिनों से बढ़ गया था तो उसको रोकने के लिए सरकार ने कदम उठाया और ज ओके शुक्रियासीम आपका ये डीटेल्स बताने के लिए और हमारे साथ प्रो इंटेलरेट सर्विसेस के फाउंडर दिनेश सुमानी है बॉंबी जोलर एस्टीजों की वीपी कुमार जैन है एनर्जी एक्सपर्ट आगे हमारे साथ नरें तने जाभी मौजुद रहेंगे लेकिन पहले इसी ख़़र पर बाचित करते हैं जो डीटेल्स हमारे साथ अब ये भी असीम ने शेयर की हैं कुमार जैन साथ हमारे साथ बने हुए हैं जैन साब काफी सारे चीजों पर ये बदलाव हुआ है जैसे असीम भी हमारे साथ अभी डीटेल्स शेयर कर रहे थे ना बड़ा गैप था, साड़ा इक्यारा परसंट ड्यूटी थी, वो ड्यूटी बढ़ा कर सरकार ने 15 परसंट कर दिये, अब जैसे कोईंस है, सिल्वर हुख है, स्कुरू है, इस पर इंपोर्ट ड्यूटी कम थी, सरकार को यह बात में समझ में आया कि नहीं, यह से भी पार्ट इसके लिए इंपोर्ट ड्यूटी अगर गोल पर लगती है, तो उसी तरह इस आइटम पर भी लगती है, सिर्फ मेकिंग का जो बेनेफिट है, वो ने पॉब्लिक को नहीं मिलना चीए, एक बड़ा गैप था, वो गैप खतम हो गया भी, और इंपोर्ट ड्यूटी परसंट से 11 परसंट, साड़े 11 परसंट, साड़े 12 परसंट, से 15 परसंट बढ़ा दी गई है, अब वो बेनेफिट जो भाव का जो बेनेफिट है, वो पॉब्लिक जो यह चीज बनाते थे, कोईंस होके रहे, उनको यह बेनेफिट नहीं मिलेगा, उनको भी मार्केट रेट से गोल लेना पड़ेगा, और वो ही रेट से उनको ड्यूटी लगेगी, जैन साब एक चीज बताइए, अगर हम ओवराल पहले हम गोल की बात करते हैं, और हम ओवराल गोल की डिमांड करें, फिचे वो कोईंस हो, जोलरी हो या फिर गोल के, अगर कोई हुक इस्तमाल करता है, कितन रेशियो था इस डिमांड का, और इस डिमांड पर आप कुछ इंपाक्ट देख रहे हैं, क्या गोल कोईंस की या फिर जो भी जहां भी इन कॉंपनेंस का स्तमाल होता है, अभी जैसे भी बहुत बड़ी डिमांड थी, अभी जैसे भी बहुत सारे फेस्टिव सी जाया है, अभी आने वाले समय में भी और तेजी आएगी, अभी जो अपने यहां पर अभी अक्षय थितिया आ रहा है, जो सबसे बड़ी डिमांड लेगाएगा सोने की, अक्षय थितिया, तो ऐस तरह से कोईं की एक्वली डिमांड रती है, अमेशा फेस्टिव सीजन पर एक जबर अभी रिफिल हो जाएगा, और जो डिफ्रेंस था, वो डिफ्रेंस खतम हो जाएगा, डिसकाउंट रेच जो था, वो एक्टम हो जाएगा, इंपोर्ट ड्यूटी डेफिनेटली कंज्यूमास को पास ओन होगी ना जो सिक्का होगा गोल्ड कोई जो खरीते हैं लोग इस इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ने के बाद उसकी कीमत तो जाधा हो जाएगी ना तो मैरा मैसिव आपसे पूछन चाहरे थी कि कंज्यूमर तो मैसिव पर जहा है जो सोना बढ़ने के साथ में जो लगे बढ़े की उससे सारी 30,000 आजरबा स्वेवण podcasts जो सोना ना तरहें तो स्टाहिए थी थी आजरभ लेया है जो सोना हुए भी सिर्टे जैउट? तो के शुक्री आपका जैन साहब अपने व्यूज देने के लिए क्विक्ली एक भाव पर और मैं राय ले लू उसके बाद कच्छे तेल की बात करेंगे नरिंते नेजा भी हमासाद बने हुए है दिरेजी एक प्राइसे पर भी आउटलुक आपका गोल्ड पर सबसे पहले त इंट्रनेशनल मार्केट्स में दोजा तीस डॉलर के आसपास प्राइसे विलाल तो होल्ड कर रहे हैं बट क्या देख रहे हैं नियर टर्म रेंज और क्या स्ट्राइजी रहेगी ये कल जो गिरे है इस कारण से गिरे है कि वहाँ पर जो यूएस में इंट्रसेट बढ़ने की जो बात चुड़े थी मार्क तक की वो परसंटेज पहले जो 73 परसंट था वो घटकर पैसर्ट हुआ और कलो 40 परसंट की संभावना जता है जारी थी जिसकी चलते एक शार्फ परसंट के लिवस देखने मिल सकते हैं और अगर मैं शॉट तर्म या वेरी शॉट तर्म की बात कहूं तो मुझे लगता है कि एक सट नो सो एक सट नो सट नो सो बीस के आसपास गोल्ड खरीदारी करनी चीए बातर टीन सो बातर चार्ट पचास के समें लक्ष देखी जा सक किया है दूसरी तरफ मिडिल इस की टेंशन सप्लाई वरीज की एक तरफ चिंता बनी हुई जैसे हमने रशियन ओयल फ्यूल एक्सपोर टर्मिनल पर अटाक आते हुए देखा है तो यह सारे ट्रिगर कैसे प्ले होंगे क्या उटलुक रहेगा इस पर करते हैं बातचीत हमा कोर्स आ रहे हैं प्रोजेक्शन्स आ रहे हैं आई-ई-ए की तरफ से ओपर की तरफ से एक तो और जगह से भी आए हैं कि दिमांड वो बढ़ने वाली है तो उसको लेकर मार्केट जाहर है कि रियक्ट करता है और जब जब जैसी बात होती है तो फिर कीमतिया उपर जाती है लेकिन मुझे नहीं लगता कि अभी ऐसा कुछ होने वाला है जिससे कोई ट्रिमाटिकली या सिग्निपिकंटली को डिमांड में बढ़तरी हो जाएगी वन मिलियन की हो जाएगी लेकिन उसके लिए सप्लाई काफी है हमने देखा है कि रूस का तेल लगा था बाजार में आ रहा है जह दूसरे सबसे बड़ा तेल का बाजार है और भारत तीसरे सबसे बड़ा बाजार है अगर भारत भारत भी शुरू कर देता है और अमरीका उसमें कोई जादा जो है औज fleeing लेता है तो जहारा है फिर सप्लाई और बढ़ बढ़ जाएगी क्यों कि एरान के बाहस बहुत बड़े देल के मंदार हैं तो सप्लाइ साइज से जो है सिचुएशन जो है कमफचिबल है और ऐसा लग रहा है कि जैसे जियो पॉलिटिक्स के साब से जो बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि Middle East में सिचुएशन फिलहार जो है वो एसकलेट नहीं हो रही है और जहां त कि कीमते में परकाएगा इसलिए कीमते जो है वो 80 डॉलर के एर्दिगर्द घूमेंगी कभी नीचे चले जाएएगी बहतर भी हो जाएएगी सत्तर भी हो जाएएगी और दूसी तरफ जो है वो 85-86 भी हो जाएएगी लेकिन अगर आप और आप आसपास आएगा जहां तब ब्रेंट की बात है और भारत इंडियन बास्केट जो होती है वो थोड़ा सा हमेशा दो डॉलर के करीब काम होती है क्योंकि एवन साओधी अरब ने जो बहुत लंबे समय के बाद भारत वगरा को कंसेशन देना शू किया है इससे पहले तो भारत से एशिन प्रीमियम करके दो डॉलर पर बैरल एक्स्ट्रा लेता था तो इसलिए सिचुएशन बदल रही है और जो खास दोर से जो बड़े इंपोर्टन है भारत जैसे अब जो है वो इसको लेवरिज कर सकते हैं क्योंकि जो बड़े प्रोडूशन उनको भारत जैसे बाजार की जरूरत है चीन जै जब तक चीन से डिमांड बढ़ेगी और जब तक चीन से डिमांड जो है वो नहीं बढ़ती है बहुत बड़ा कीमतमें परिवर्तन आने वाला नहीं है और फिलहाल अभी जो डेटा है जिस तरह के संकेट चीन से निकल के आ रहे हैं अभी लगता नहीं कि चीन की तरफ से ज इसा खुछ नजल नहीं आता तो इसलिए असी के असपास कीमते घुमेंगी सतर पर आ जाए तो खुशी मत मनाईए पिचासी पर वजाए तो परिशान मत हुई अच्छा तो मानके चलें कि 70-72 नीचे की तरफ उपर की तरफ मैक्स पिचासी ये रेंज रह सकती है कच्छो तेल की तनिजा साब मतलब यह है कि 87 भी जा सकता है 88 भी जा सकता है अगर किसी ओयल टेंकर पर हूथी ने हमला कर दिया जो हो रहा है लाल सागर के अंदर रेट सी में तो जाहर एक दम जो है कीमत जो है उसी दिन जो है वो तीन डॉलर उपर चली जाएगी लेकिन यह है कि दूसी तरफ हमने आप नहीं है लेकिन बीच में कोई ऐसा हादसा हो जाएगा तो आप देखेंगे कीमत जो है वो 87 भी पहुँच जाएगी एटी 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 बी बहुच जाएगी लेकिन टिकेगी जो औसक निकल के आएगा वो 80 डॉलर के आसपास जैसे मैंने का सबसे बड़ा फैक्टर है भारत में टेल की दिमांड बढ़ गई है जो तीसरा सबसे बड़ा बादा जा रहा है कुछ और जगे भी थोड़ी बहुच बढ़ रही है मद्यपूर में भी बढ़ रही है लेकिन चीन जो है वो बिग ऐलेफेंट है जब तक चीन से बाद को लेकर के बाजार अश्रस तनी हो जाता कि चीन से सस्टेंड डिमांड आने वाली है जब तक कीमत है उपर जाएंगी मुझे ऐसा नजर नहीं आता और हमको यह नहीं बूलना चाहिए अमरीका जो देल दुनिया का सबस्वरा तेल का उत्पादक भी है और बोगता भी है वह चुनाओं है और बाइदन सरका है कि वह सब को प्रभावित कर सकता बाजार को भी प्रभावित करता हमें बूलना नहीं चाहिए तील कवाजाँ डॉलर में चलता है और डॉलर अमरीका की करेंसी है तो कहीं नगयों उस से उनको एक हैंडल मिलता है और दूसरी कह उनकी कूट नहीं ती तो इसलिए मुझे यसा नजर नहीं आथा है चीन की आर्थिफिगास हो बहुत जादा ग्रोथ ऊजाए यह विलाश अभी चीनी की राष्टपती के प्रियारिटी नहीं है अगर ऐसा नहीं है तो डिमांड कहा से आ जाएगी इसलिए डिमांड बढढेगी चीन से लगता नहीं और अमरीका में एलेक्शन, भारत में एलेक्शन, इंडोनेशन में एलेक्शन, मैक्सिको में एलेक्शन, तैवान में आधी दुनिया में चुनाओ है तो इसलिए मुझे नहीं लगता है कि चीन की तेल की कीम्दगी ओपर जाना वाली चले शुक्रिया तरजय साब आने के लिए शो में और अपने विउस देने के लिए जो डेवलपमेंट्स हो रही हो उनको भी इनलाइस करने के लिए रुकरे इसी के साथ एक ब्रेक के लिए देश सुमान हमासद बने हुए हैं किसपा स्ट्राटेजी पर तो करेंगे फोकस नेकिस साथ ही बात करेंगे जीरे की भी और जीरे में हमने 27,000 की नीचे भाव आते वह देखा है दिनेश ट्रेडिंग कांपने के प्रे अप्रेटर दिनेश भेटर भी हमासद मौज़ूद रहेंगे एक ब्रेक के बाद समझेंगे उनसे फंडमेंटल्स जीरे के और प्राइसे पर एक आउटलूप चलो अपस आते हैं आप दिख रहे हैं कमोट्री राउंड अप और अब बात करेंगे जीरे की जहांपर लगातार हमने गिरावट देखी है और प्राइसे एक्सपर 27,000 के नीचे फिसल चुके हैं बाजार मान रहा है कि कीमतों में अभी और गिरावट आ सकती है क्या है कारण और कहां तक जा सकते हैं भाव इसी पर बातचीत करते हैं दिनेश ट्रेडिंग कंपनी के प्रप्राइटर दिनेश भटर हमासत मौजूद है दिनेश जी नमस्का स्वागत है आपका तो हमने लगाता प्रेशर देखा है जीरे के प्राइसेज में और वजहाए इसके पीछे यही रही है कि जो गुजरात है राजस्थान है वहां जो की कल्टिवेटिंग स्टेट्स है वहां पर बेटर प्रोड़क्शन प्रोस्पेक्ट्स के मद्दे नजर और साथी साथ मैडम जो भी बजार कहता है वो एक प्रोडेक्शन बिजी ज़्यादा थी और किसानों बिजी बहुत अच्छी भी किया और करीबन डैड को ना बिजी एवरेज बिजी है तो गुजरात में बिजी जैसे डबल डेटा है राजस्तान में 25-30 परशंग बदा है इस बात का अच्छी खड़ी है सप्लाई माल काफी कम हो गया है करी श्टोक अभी बहुत लौक के बराबर रहेगा और जो भी अभी फिलाल मंदी में आमदनिया जो बड़ी मंदी है उजा मंदी उसमें करीबं पंदर सो सुदो जार बुरी नहीं पुराना जीरा आरा है और नहीं जीर पंदर फरवरी के बाद में जीरे के आमदनिया जार पंदर सुदो बुरी नहीं की हो जाएगी और मार्च के अंदर अच्छी खरेबल देख सकते हैं फिलाल रजेस्तान के अंदर जो खड़ी है अच्छी है कुछ जिलों में सुनने को मिलना फुलो भी जिलाए और जसल में जिले में कुछ जो दूर आती है जैसे उसको बोलते हैं दुन्द जो मौसम का उसका इफेक्ट आगट के जीरे में तोड़ा नुकसान की बात आ रही है फिलाल हर साल 10-15 अभी इस परशान नुकसान होता ही है फिलाल वो सुनने को मिल रहा है अभी ज्यादा को नुकसान की जो बात नहीं मिलने को मिल रही है और वाहिदा एक भी जो आइडा जो चल रहा है उसके ऑंधर के यह एस नहीं सहें वाद्य S產oga को कशान में का उनल बिलाओका ज़से कम से कम 50-60 किलो अभी निचा है तो कि इसके अंदर जो भी नई क्रॉप के कारण इसका बजा रुकावा है इसके अंदर नीचे बाहों में जनुरी का बाइदा तो कट गया था तो फिलाल ये बहुत नीचा चल रहा है तो दिरी दिरे आमने में बढ़ेगी और इसका मेल आगे जाकर मार्च के अंदर इसका मेल हो ज कर अभी मुझे वाई देना बंदी करने का सब नहीं लग रहा है है हूं हम ओके तो फिर भाव को लेकर क्या स्थिती आप देख रहे हैं क्योंकि एक तरफ आपने जैसे बताया एक्सपोर्ट डिमांड बहतर होती हुए दिख रही है लेकि नहीं आवक भी आना शुरू हो ज सबसे बड़ी बात किया इस पार 65,000 बाव आये अट्रक्शन बाव था उसके सामने किसान ने उसी बाव को देखते बीजी जड़े की थी ना कि ऐसा कोई लालस नी था यारे साल बीजी पिछले साल भी तीन सुरूपे का बाव जी लेका था तो बीजी भी पिछले साल से डे सुरूपे किलो का खड़ाता है एंसी बीजी डिमेट करने का बाव का बाव का वाईदा में ली रहा है कि इन बाव में अगर साथ फसल आती है तो किसान बेस पहने नहीं क्योंकि अभी जो फसल है वो ही किसान ही सप्लेर रहेगा इसका अब किसान का रुक रहेगा वाईदे कि अगर बाव कि तो कैसा रहता है मार्केट आगे वह इंपोर्टन रहेगा जैसे बताया राजिस्तान के साब सब्सक्राइब अपने व्यूस देने के लिए कुए चलते हैं दिरेश तुमानी के बात करें तो कुछ रेटिंग स्ट्राटेजी रहेंगे आपकी तरफ से जी बिल्कुल मुझे लगता है कि गम जो है एक लेवल अट्रेक्टिव हैं या पर 10,670, 10,680 फरवरी गम एक लेने का रेट रहेगा 10,900 और 11,181 में लेवल देके जा सकते हैं हल्ली का काउंटर मुझे लग रहा था सुबसे लेकि मैं थोड़ा सा उचे लेवल पर आ गया है मुझे लगता है कि हल्ली अगर दुबारा पंदरादार पंदरादार बीस क्यास बात अगर आती है तो इसका एफिल का कॉंट्राक्ट बाय के आ जा सकता है फंदराज तो इस रेंज का इंतजार करें खरीदारी करने के लिए यह रेट मुझे लगता है कि हाल फिलाद अभी एक या दो में निजल एक बॉटम रेट नजर आते हैं अब साइट में दोबार एक बार बार वंटीज़ियार तीज़ियार दोसों के लिवस देखने के सकते हैं ओके चले शुक्राइद रेट जी शो में आने के लिए अपने स्ट्राटेजी भी शेयर करने के लिए रुपने सी के साथ एक ब्रेक के लिए ब्रेक उस पार आप देखे वाइदा माकेट का पूर आक्षिन फीचर एक्सप्रेस में नमस्कार कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो था एक रजिए यव्र।